स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड की तरफ से फाइनली एक और Notice यहाँ पे जारी किया जा चुका है। ALP 2024 की जो भर्ती आई थी उसका एक अपडेट जारी किया जा चुका है। कोरिजेंडम Notice यहाँ पे जारी किया जा चुका है। कई सारी डिमांड थी, सभी छात्रों की भी थी, साथ में कोचिंग इंस्टीट्यूट्स की भी थी। रेलवे चेयरमैन के साथ कई सारी मीटिंग्स हुई, लेकिन फाइनली हुआ वही जो रेलवे बोर्ड चाहता था। उन्होंने सिर्फ एक डिमांड मांगी है, मानी है इसमें से, जो कि है आपका एज को बढ़ाने के लेके। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एक नया एक कोरिजेंडम जारी किया जा चुका है, जिसे आप लोग यहाँ पे क्लिक करके डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक हम आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दे रहे हैं, वहाँ से आप लोग डायरेक्टली इस पर जा सकते हैं। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिएगा एंड साथ में वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। और ऐसे सभी अपडेट और इन्फॉर्मेशन के लिए टेलीग्राम चैनल पर जुड़ जाइएगा। बीस हज़ार के करीब वहाँ पे स्टूडेंट्स जुड़ने वाले हैं, आप भी उसका एक हिस्सा जरूर बनिएगा। आइए देखते हैं अपडेट में क्या बताया गया है। एंड इसके साथ साथ एक और रास्ता क्लियर हो गया कि जो टेक्नीशियन की वैकेंसी आपकी आने वाली, जो कि बहुत जल्द आएगी, कल एक एडवांस Notice आ चुका है, उसमें भी एज लिमिट यही रहने वाली है। तो ये बहुत अच्छा हो जाएगा आप सबके लिए। आप सबके लिए नहीं कह सकते, देखिए कुछ स्टूडेंट्स के लिए अच्छा है तो कुछ स्टूडेंट्स को लगेगा हमारे साथ धोखा हुआ है। कैसे, आगे हम लोग बात करते हैं। देखिए यहाँ पे ये है कोरिजेंडम, जो कि पैरा 5 एंड 5.2 में जो डिटेल Notice निकला था सेंट्रल एक बटा दो हज़ार चौबीस, उसमें चेंज किया गया, क्योंकि नया Notice तो लाया नहीं जा सकता दोबारा, तो एक अपडेट जारी कर दिया जाता है। तो इसमें यह है कि to give relief to many candidates who have become over aged and have missed the opportunity to appear in recruitment railway due to Covid pandemic. यहाँ ध्यान दीजिए, कोविड की वजह से वैकेंसीज आई नहीं, 18 में आई थी, 19 में आई, उसके बाद से कोई वैकेंसी आई नहीं 4-5 साल तक। तो उसमें यही कहा गया है कि जिनका कोविड की वजह से वैकेंसी ना आने की वजह से ओवर एज हो गए, उन्हें यहाँ पे, ठीक है, थ्री थ्री इयर्स का, 3 साल का जो है एज लिमिट में रिलैक्सेशन दिया जाएगा। किस भर्ती में? ALP में, as a one time measure. ध्यान दीजिए, ये वन टाइम प्रोसेस है, सिर्फ एक बार ये छूट अभी इसी नोटिफिकेशन में दी जा रही है। इसके बाद अगर, जैसा रेलवे ने कहा है कि हर साल भर्ती आएगी, अब तो हर साल अगर आएगी तो वो 18 से 30 ही रहेगा। पहले 28 था, उसको 18 से 30 किया गया, तो वो 18 से 30 ही रहने वाला है, जहाँ तक मेरा उसमें सोचना है, क्योंकि वन टाइम ही रिलैक्सेशन लिखा गया इसमें। अब एज लिमिट कितनी थी? 18 से 30 थी, वो कर दी गई 18 से 33 साल। यानी इसमें ऐसे कैंडिडेट्स भी अब फॉर्म भर सकते हैं जो ओवर एज हो चुके थे। तो ऑब्वियस सी बात है, अगर अभी फॉर्म की संख्या कम से कम मान लीजिए 30 लाख रहने वाली थी, तो अब ये संख्या जाके कम से कम 50 लाख या 45 लाख के आसपास हो जाएगी, क्योंकि बहुत से कैंडिडेट्स ऐसे होंगे जो 30 प्लस हो चुके रहे होंगे। अब 18 से 33 किसका है? अनरिजर्व कैटेगरी का। तो 18 से 33 अगर अनरिजर्व कैटेगरी का है तो ओबीसी का कितना हो जाएगा? 18 से 36 हो जाएगा। एससी एसटी का कितना हो जाएगा? 18 से 38 साल तक हो जाएगा। तो फिर फॉर्म की संख्या आपकी ऑब्वियस सी बात है बढ़ने वाली है, ठीक है। तो ये एज लिमिट अपना देख लीजिएगा, यहाँ पे category wise date of birth दी गई है। अनरिजर्व एंड ईडब्ल्यूएस 91 या उसके बाद तक के हैं दो सात इक्यानवे, ओबीसी दो सात अट्ठानवे या उसके बाद, एससी एसटी दो सात छियासी या उसके बाद, ठीक है। पीडब्ल्यूडी जो कैंडिडेट्स हैं, sorry lower limit birth date की है एक सात दो हज़ार छः, ये सभी के लिए रहेगी, ठीक है। एक जुलाई 2006 के पहले पहले आपका जन्म हुआ है और इक्यानवे के बीच में, तो आप ये फॉर्म को भर सकते हैं, ठीक है। तो यही यहाँ पे क्लियरली लिख दिया गया है। बाकी S C S T O B C candidate जो अनरिजर्व वैकेंसी में अप्लाई करेंगे उन्हें एज लिमिट में छूट नहीं मिलेगा, क्योंकि देखो एज लिमिट की जो 18 से 33 का क्राइटेरिया है ये you are and E W S का है। तो अगर आप इसमें फाइट करते हैं तो आपकी भी एज लिमिट इसी के बीच में होनी चाहिए। अगर आप एज रिलैक्सेशन ले लेते हैं तो आप जो ओबीसी का कोटा होगा उसमें फाइट करेंगे। आप अगर एस सी एस टी में रिलैक्सेशन लेते हैं तो आप जो एस सी एस टी का कोटा होगा उसमें फाइट करेंगे, ठीक है। तो यही चीज़ें यहाँ पे समझाई गई हैं और ये Notice यहाँ पे दे भी दिया गया। साथ में एक और लिखा, candidate with relaxed age can submit application form from इकतीस एक दो हज़ार चौबीस ट्वेल्व पी एम ऑनवर्ड। तो ध्यान दीजिए अभी फॉर्म नहीं भरना है। जो रिलैक्स्ड एज वाले कैंडिडेट्स हैं उनका डेट ऑफ बर्थ इकतीस एक दो हज़ार चौबीस दोपहर बारह बजे के बाद उसमें शो होना स्टार्ट होगा। तो आप लोग इकतीस जनवरी 2024 के बाद से ये फॉर्म भरिएगा। एंड होपफुली फरवरी के पहले हफ्ते में टेक्नीशियन की वैकेंसी का नोटिफिकेशन आ जाएगा, जिसमें आप लोगों को फिर से एज रिलैक्सेशन दिया जाना चाहिए एंड दिया जाएगा, क्योंकि यहाँ पे कोरिजेंडम आ चुका है तो उसमें भी आ ही जाएगा। बाकी दोनों का सिलेबस सेम होता है, तो आप लोग मेहनत करके तैयारी कीजिए। एंड जब छात्रों की संख्या बढ़ रही है तो कंपटीशन भी बढ़ेगा, तो जिनकी एज लिमिट तीस के अंदर थी तो उनके लिए कहीं ना कहीं एक लगेगा हमें अब ज़्यादा और मेहनत करनी पड़ेगी। एंड जिनकी एज लिमिट तीस से ऊपर थी उन छात्रों के लिए खुशखबरी है, चलिए हमको भी एक मौका एटलीस्ट मिला, क्योंकि वैकेंसी कम है तो कंपटीशन टफ होगा। तो प्लीज़ आप लोग अच्छे से मेहनत करिए बिना किसी लापरवाही के। Thank you very much, ख्याल रखिएगा अपना। मिलते हैं अगली अपडेट के साथ अगले वीडियो में। वीडियो को लाइक और शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। Thank you.